हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं साक्षी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल और आपके अपने एप्लीकेशन Aap Ki kaksha पे। आज के इस क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम लोग झारखंड का विविध जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है कि झारखंड का ज्योग्राफी हमारा ऑलरेडी चल रहा है, झारखंड की मिट्टी तक हम लोग पढ़ चुके हैं। कृषि वाला चैप्टर पढ़ना है जिसमें से हमें कुछ डेटा अपडेट करना होगा, क्योंकि कुछ प्रीवियस डेटा है। इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट को बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ता है, वहाँ से सारा डेटा निकालना पड़ता है, क्योंकि अगर मैं पुराना डेटा जो बुक में दिया है वो अगर मैं आपको बता दूँगी, बहुत सारे डेटा सेम रहेंगे, पर अगर मैं वो बता दूँगी आपको तो फिर क्या होगा, एग्जाम में अगर डेटा से रिलेटेड क्वेश्चन आया और गलत हो गया आपका, तो फिर आप मुझे ब्लेम करोगे कि मैम ये गलत हो गया। तो मैं पुराना डेटा आपके साथ शेयर नहीं कर सकती हूँ, जिसके कारण मुझे पूरा इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट जो है वो अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। एग्रीकल्चर का जितना सारा उसमें दिया हुआ है सब मुझे देखना पड़ेगा अच्छे से, और फिर जो पीपीटी है उसमें बहुत सारे चेंजेस करने पड़ेंगे। इसीलिए झारखंड का जो कृषि है वो वाला चैप्टर आने में थोड़ा लेट लग रहा है, और क्योंकि अकेले बहुत मैनेज करना प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, और स्टाफ वगैरह मिल नहीं रहे हैं, मैं ढूंढ रही हूँ एकदम, और जल्दी मिल जाएगा तो बहुत हेल्प हो जाएगा मुझे भी। फ़िलहाल सब अकेले करना पड़ रहा है, इसीलिए थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया बीच में एक दो दिन। अभी हम लोग झारखंड का विविध जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि अगर उसका डेटा अगर सुधारना है तो ठीक है, वो रहने देते हैं अभी, ये एक दो दिन में वो सुधार के आपको दे देंगे। ये वाला मैं अभी विविध स्टार्ट करते हैं, इसके बाद क्या करेंगे कि इकोनॉमिक्स है या फिर पॉलिटी है, ये सब भी थोड़ा-थोड़ा पढ़ लेंगे, क्योंकि जो चीज़ें जो हैं ये आपको एक लय लगा देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपको नहीं पता है कि क्या-क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, झारखंड जीके में क्या होता है, मुझे आपको सब बताना पड़ेगा कि ये ये टॉपिक आप लोग ऐसे ऐसे करके पढ़ लो। तो फिर इसीलिए झारखंड का विविध में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो मैं आपको बताती हूँ। आपके पास कोई बुक है तो बहुत अच्छी बात है, आप उससे भी रिवाइज़ कर सकते हो, उससे भी पढ़ सकते हो, नहीं तो मैं तो आपको कंटेंट दे ही रही हूँ, है ना, पी डी एफ भी दे ही रही हूँ, उससे आप पढ़ सकते हो। तो झारखंड के विविध में हमें सबसे पहले झारखंड में प्रथम पढ़ना है कि झारखंड में कौन प्रथम है, ठीक है। प्रथम मुख्यमंत्री, प्रथम राज्यपाल, प्रथम अगर आपका कोई पद है उसमें से देखना है, प्रथम कोई पुरस्कार मिला है किसको मिला है वो देखना है, इकोनॉमिक्स के बेसिस पे प्रथम देखना है, राजव्यवस्था के बेसिस पे प्रथम देखना है, प्रथम उल्लेख झारखंड का कहाँ मिलता है, प्रथम हमारा जो विद्रोह था वो कौन था, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी इस क्लास में, ठीक है। अगले क्लास में हम लोग झारखंड में सर्वाधिक बड़ा, छोटा, लंबा, ऊंचा देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका विविध। विविध से आठ से दस क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन जाते हैं, तो फिर प्लीज़ विविध को बहुत अच्छे से पढ़ लो। आपके फिफ्टी क्वेश्चन हैं, दस क्वेश्चन मान के चलो आपका विविध से आ जाएगा। करंट अफेयर जो है वो भी मैं आपको करा दूंगी, ठीक है। करंट अफेयर का एक सेशन हमारा सीजीएल वाला जो एग्जाम है उनके लिए मैं डालने वाली हूँ, वो आप भी देख लेना, क्लियर।
तो बहुत इंपॉर्टेंट है, विविध बहुत इंपॉर्टेंट है और ज्योग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट है और कला और संस्कृति में आपका मेन रूप से जो त्यौहार वगैरह हैं, चित्रकला वगैरह है, वो इम्पोर्टेंट है, तो वो तो मैं करा ही दे रही हूँ आपको, ठीक है। तो फिर जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको करा दूँगी, तो आप टेंशन नहीं लेना ज़्यादा। जो मैं दे रही हूँ उसको अच्छे से पढ़ो और अच्छे से उसको याद कर लो, दिमाग में एकदम फिट कर लो, भूलना नहीं है एक भी चीज़ को। और विविध वाला सेक्शन में आपको ज़्यादातर वो चीज़ें देखने को मिलेंगी जिनको आपको रटना है। जैसे मैं ज्योग्राफी में एकदम अच्छे से चीज़ों को समझाती हूँ, तो फिर वैसा समझाने से यहाँ पे कुछ नहीं होने वाला है, यहाँ पे रटने वाला ही है। अब प्रथम में मैं आपको कैसे समझाऊंगी कि ये प्रथम है, आपको वो तो रटना ही पड़ेगा ना कि हाँ ये झारखंड में ये चीज़ में प्रथम हुए हैं। तो कुछ चीज़ें रटना भी पड़ता है, ठीक है, जबकि मैं रटने वाला जो है उसके खिलाफ हूँ, लेकिन क्या करूँ, कुछ चीज़ें रटना पड़ता है, कुछ चीज़ें समझना पड़ता है, कुछ कुछ चीज़ों का जो कॉन्सेप्ट होता है वो समझना पड़ता है, तो वो हम लोग समझ रहे हैं ऑलरेडी ज्योग्राफी में, इकोनॉमिक्स में भी हम समझेंगे अच्छे से, है ना। चलो यहाँ पे अभी देखते हैं, अगला टॉपिक हमारा होगा झारखंड में प्रमुख पर्यटन स्थल। पर्यटन स्थल जितने भी हैं झारखंड के इम्पॉर्टेंट, उनसे जुड़ी हुई जितनी भी बातें हैं वो हम लोग देखेंगे। यहाँ के अजूबे जो हैं उनके बारे में देखेंगे। झारखंड में भी बहुत सारे पर्यटन स्थल है, भले उनका अच्छे से उस तरह से डेवलपमेंट नहीं किया जा सका है, पर फिर भी बहुत अच्छे अच्छे जगह हैं। अगला है झारखंड के प्रमुख स्थलों के उपनाम। यहाँ पे जितने भी स्थल हैं उनके अगर कुछ उपनाम हैं तो वो क्या क्या है वो हमें देखना है, ये भी आपको याद रखना है। झारखंड के प्रमुख व्यक्तित्व जो हैं उनके बारे में पढ़ना है। बिरसा मुंडा हैं, सिद्धू कान्हू हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट लोग हुए हैं, जयपाल सिंह मुंडा हैं, शिबू सोरेन जी हैं, तो इन सब के बारे में हमें पढ़ना है। झारखंड के प्रमुख व्यक्तियों के उपनाम, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये टॉपिक ना बहुत ही ईजी है याद करना, कुछ ही लोगों के उपनाम आपको याद करने हैं, पर इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगला है विभिन्न पुरस्कार। झारखंड में जो अलग-अलग पुरस्कार हैं जो अलग-अलग लोगों को मिले हैं वो हमें देखना है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे आपने देखा होगा पिछले एग्जाम में भी तीन से चार क्वेश्चन आपका था। झारखंड में खेल और खिलाड़ी वाला जो सेक्शन है, नो डाउट कितना इंपॉर्टेंट है आपको पता ही है, तीन से चार यहाँ से भी बन जाता है, इसलिए मैं कह रही हूँ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका विविध है, विविध को अच्छे से कर लीजिए। झारखंड में संचालित प्रमुख ऑपरेशंस, ये उतना नहीं पढ़ना है, ठीक है, उतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। झारखंड के प्रमुख समाचार पत्र पत्रिकाएं, कुछ पत्र पत्रिकाएं हैं जिनके बारे में मैं बता दूंगी। साहित्य साहित्यकार, तो साहित्य साहित्यकार से आपको जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें तो देखने को नहीं मिला था, C G L J P S C type के एग्ज़ाम में इससे मिलते हैं, पर पढ़ लेना है हमें क्योंकि आ गया तो क्या करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग स्टार्ट करते हैं झारखंड में प्रथम से, ठीक है, ये हमारा पहला टॉपिक है। झारखंड में प्रथम में सबसे पहले हम लोग झारखंड का इतिहास से रिलेटेड जितने भी प्रथम हैं उनके बारे में देखेंगे, फिर झारखंड की राजव्यवस्था से रिलेटेड जितने भी प्रथम हैं उनके बारे में देखेंगे, फिर अर्थव्यवस्था से रिलेटेड जितने भी प्रथम हैं वो देखेंगे, ठीक है। अर्थव्यवस्था के बाद सम्मान में जो प्रथम प्रथम मिले हैं सबको वो देखना है, खेल खिलाड़ी देख लेना है, विश्वविद्यालय जो है प्रथम झारखंड में बहुत इंपॉर्टेंट है देखना, पत्र पत्रिकाएँ देख लेना है, महत्वपूर्ण पद जो हैं वो देख लेंगे हम लोग, ठीक है। तो ये सारे हम लोग प्रथम देखेंगे, बहुत सारा है इसमें, ये सारा ही आपको याद रखना पड़ेगा, कोई इसका दूसरा ऑप्शन आपके पास नहीं है। तो फिर इसका आप लोग आज का क्लास जो है ये अच्छे से कर लीजिए। कल के क्लास में मैं यूट्यूब पे इसका एमसीक्यू प्रैक्टिस कराऊंगी, ठीक है। इसका एमसीक्यू प्रैक्टिस कल मैं इसका करा दूंगी आपका सारा, तो आप लोग याद करके आइएगा तो ही वहाँ पे एमसीक्यू प्रैक्टिस कर पाइएगा, है ना। तो इसलिए मैं आज इसका क्लास ले रही हूँ। चलिए बिना किसी देरी के देखते हैं हमारा पहला क्या है, झारखंड का इतिहास में प्रथम देखना है। तो सबसे पहला प्रश्न आता है कि झारखंड का प्रथम साहित्यिक उल्लेख जो है वो हमें कहाँ पे देखने को मिलता है। झारखंड का प्रथम साहित्यिक उल्लेख, झारखंड शब्द का नहीं पूछ रहा है यहाँ पे, अगर शब्द का पूछेगा तो वो अलग है और प्रथम साहित्यिक उल्लेख अलग है, ये दो चीज़ें अलग अलग हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। झारखंड का प्रथम साहित्यिक उल्लेख मतलब झारखंड वर्ड जो है ना इसका उल्लेख नहीं हुआ, ये जो क्षेत्र है, एरिया जो है, इसका उल्लेख हुआ है। तो ऐतरेय ब्राह्मण में सबसे पहले झारखंड का उल्लेख हुआ था, किस नाम से? पुंड्र नाम से। किस नाम से हुआ था? पुंड्र नाम से हुआ था। झारखंड शब्द का प्रथम प्रमाण हमें कहाँ से देखने को मिलता है? तो फिर तेरहवीं सदी के ताम्रपत्र। अब झारखंड के लिए सबसे पहले झारखंड वर्ड का यूज़ कहाँ पे हुआ? तो फिर तेरहवीं सदी का जो ताम्रपत्र था उसमें से किया गया था, ठीक है। तो ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, ध्यान रखना है, यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न होगा हमसे, झारखंड में अंग्रेज़ों का प्रथम प्रवेश कब हुआ? झारखंड का जो आपका एरिया है यहाँ पे सबसे पहले अगर अंग्रेज़ों का प्रवेश हुआ तो वो कब हुआ? ठीक है, तो वो सबसे पहले सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ था। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में इलाहाबाद की संधि हुई थी, जिसमें से क्या हुआ था कि बिहार, झारखंड, उड़ीसा इन सब की दीवानी अधिकार जो है वो अंग्रेज़ों को सौंप दी गई थी। तो फिर क्या हुआ कि अंग्रेज़ जो हैं वो अब यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे कर वसूली करेंगे, यहाँ पे उनका अब चलेगा शासन, एक तरह से कह सकते हैं, ठीक है। तो फिर आ, सबसे पहले सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में प्रवेश करते हैं और किधर से प्रवेश करते हैं? तो सिंहभूम वाला एरिया जो है आपका, आ, बंगाल वाला एरिया से वो कनेक्टेड है ना, तो वहीं से वो प्रवेश करते हैं, ठीक है। तो जब अंग्रेज़ यहाँ पे अब आ गए, यहाँ पे जब प्रवेश कर गए, तो अब यहाँ के लोगों पर वो कर जो है वो लेना स्टार्ट कर देते हैं, उन पे अत्याचार भी स्टार्ट कर देते हैं एक तरह से। तो फिर अब जो जनजातीय लोग हैं उनका, क्योंकि उन पे एक तो कर वसूली हो रहा है, फिर उनके जो संस्कृति होती है, ठीक है, उस पर छेड़छाड़ हो रहा है, उस पर वो लोग हस्तक्षेप कर रहे हैं। तो फिर क्या हुआ कि जनजाति लोग जो होते हैं वो सब संगठित हो गए और वो क्या किए, विद्रोह कर दिए कि नहीं हमारे क्षेत्र में आप कैसे प्रवेश कर जाओगे, क्यों प्रवेश करोगे, क्यों हमसे कर वसूली करोगे, है ना। तो फिर जनजातियों ने विद्रोह कर दिया। तो सबसे प्रथम जनजाति विद्रोह जो था वो क्या था, ढाल विद्रोह। देखिए जब अंग्रेज़ प्रवेश करते हैं झारखंड के क्षेत्र में, उस समय सिंहभूम के एरिया में आपका तीन तरह का आपका चल रहा था। एक तो था आ, क्या कहते हैं, ढालभूम के एरिया में ढाल वंशों का शासन था। दूसरा आपका कोल्हान के एरिया में हो लोगों का शासन था और तीसरा आपका पोरहाट के एरिया में सिंह वंश का शासन था। तो ये तीन अलग अलग जगह में तीन अलग अलग राजवंशों का शासन था। तो फिर प्रथम जनजातीय विद्रोह ढालभूम के एरिया में ढाल लोगों ने ढाल राजा जगन्नाथ ढाल के नेतृत्व में किया था, जो आपका सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी तक चला था। अगर आपको ये वीडियो देखना है ना विद्रोह वाला, तो मेरा पुराना वीडियो देखिएगा, ठीक है। पुराना मैंने एक प्लेलिस्ट पूरा बना के रखा हुआ है झारखंड में जनजातीय विद्रोह का, वो आप लोग जाके देखिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा एक एक चीज़, ठीक है। समय कम है तो जहाँ जहाँ से जो जो चीज़ें आपको मिले वहाँ वहाँ से आप अडेप्ट करो, अडेप्ट करके उसको पढ़ो, ठीक है। मैं तो कंटेंट दे दूँगी, सब पढ़ा ही दूँगी, पर आप उसको सारा याद करने का कैपेसिटी जो है ना वो बिल्ड करो अपने अंदर, और ये सब याद होना चाहिए। कल मैं जब एमसीक्यू प्रैक्टिस कराऊँगी तो आपका सही होना चाहिए सारा। इसका एमसीक्यू टेस्ट भी जब बनवाऊँगी मैं तो फिर आपका सही होना चाहिए ये सब, ठीक है। इसमें कोई नहीं हुआ तो बहुत गलत होगा आपके साथ, <laughs> मतलब गलत मैं क्या ही कर पाऊँगी, पर आपके लिए बहुत बुरा होगा ना, आप ही का भलाई के लिए मैं बोल रही हूँ। अगला है अंग्रेज़ों के विरुद्ध प्रथम विद्रोह कौन सा था? तो फिर ढाल विद्रोह। प्रथम जनजातीय विद्रोह भी वही ढाल विद्रोह, और प्रथम विद्रोह भी वही ढाल विद्रोह, ठीक है। सत्रह सौ सड़सठ से सतहत्तर में प्रवेश करते हैं, उसी समय ये लोग विद्रोह कर देते हैं। अगला है प्रथम सुसंगठित जनजातीय विद्रोह, मतलब बहुत सारे लोग मिल करके एकदम संगठित होकर के जो जनजातीय विद्रोह किए थे, तो वो सबसे पहले हुआ था कोल विद्रोह। कब हुआ था? अठारह सौ इकतीस से बत्तीस ईस्वी में हुआ था, ये ध्यान में रखना है। अठारह सौ इकतीस से बत्तीस तक में हुआ था प्रथम सुसंगठित जनजातीय विद्रोह, क्लियर। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का सर्वप्रथम प्रारंभ कहाँ पे हुआ था? देखिए अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है ना वो सिर्फ झारखंड में नहीं था, वो पूरे भारत में था। सैनिक विद्रोह जिसको कहा जाता है, जिसमें से आपका रानी लक्ष्मीबाई, जयमंगल पांडे, मतलब बहुत सारे लोग उसमें से थे, ठीक है, बहुत सारे लोग। फिर भी एक तरह से वो एक फेलियर हो गया क्योंकि कुछ लोग नहीं मिले, थोड़ा सा उसमें मतलब अंग्रेज़ जो थे वो ज़्यादा हमसे पावरफुल पावरफुल थे, नहीं तो उसी समय ऐसा होता कि हमारा भारत आज़ाद हो जाता, आज़ाद हो जाता I mean, ठीक है, पर नहीं हो पाया, सबका समय होता है एक, है ना। तो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का सर्वप्रथम प्रारंभ अगर झारखंड के क्षेत्र में आपसे पूछे तो फिर रोहिणी गांव, ठीक है, रोहिणी गांव में इसका सबसे सर्वप्रथम प्रारंभ हुआ था। रोहिणी गांव आपका कहाँ पे है? तो फिर देवघर में है। किस नदी के किनारे है, ये क्वेश्चन भी आपका पूछ सकता है। तो अजय नदी के किनारे अवस्थित है आपका ये गांव, रोहिणी गांव, देवघर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। घुड़सवार सैनिकों द्वारा 12 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को इस विद्रोह का प्रारंभ किया गया था। झारखंड में अठारह सौ सत्तावन विद्रोह का सर्वप्रथम प्रारंभ कब किया गया? तो फिर 12 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में इसका प्रारंभ किया गया था। प्रथम क्रांतिकारी जिन्हें पकड़ने हेतु अंग्रेजों ने एक हज़ार इनाम की घोषणा की थी वो कौन थे?
तो फिर वो बुद्धू भगत थे, जो कि आपका कोल विद्रोह, जो कि आपका प्रथम सुसंगठित जनजातीय विद्रोह था, उससे संबंधित थे बुद्धू भगत, उसके नेता थे, ठीक है। और उनको पकड़ने के लिए अंग्रेज जो हैं उन्होंने एक हज़ार रुपये का इनाम की घोषणा की थी। तो वो प्रथम क्रांतिकारी थे जिनके लिए एक हज़ार रुपये की घोषणा की गई थी। इससे पहले भी किया गया है पर इतना अमाउंट का नहीं किया गया था। क्लियर है। राज्य निर्माण हेतु प्रथम प्रयास जो है वो किसने किया था कि झारखंड राज्य जो है बिहार से अलग करके एक अलग राज्य के रूप में निर्माण किया जाए, ये सर्वप्रथम प्रयास किसने किया था? ये क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है। तो फिर जयमंगल सिंह, सॉरी जयमंगल नहीं, जयपाल सिंह मुंडा, जयपाल सिंह मुंडा द्वारा किया गया था 1939 में। इनके बारे में पूरा झारखंड राज्य निर्माण आंदोलन जो है उसके बारे में जब पढ़ाऊंगी तब आपको चीज़ें समझ में आएंगी। तो राज्य निर्माण हेतु प्रथम प्रयास किसने किया? जयपाल सिंह द्वारा 1939 में किया गया था। क्लियर है। चलिए अब हम लोग राज व्यवस्था से रिलेटेड देखते हैं। हिस्ट्री से रिलेटेड जितना चीज़ हमें देखना था वो हमने देख लिया है। अब राज व्यवस्था से इम्पोर्टेंट रिलेटेड जितने भी हैं वो देखते हैं। तो फिर प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे, प्रथम राज्यपाल थे, ये तो कौन थे, ये तो बेसिक क्वेश्चन है, सबको याद होना चाहिए, है ना। तो प्रथम राज्यपाल झारखंड के कौन थे? प्रभात कुमार थे। कौन थे? प्रभात कुमार थे। प्रथम कार्यवाहक राज्यपाल कौन थे? विनोद चंद्र पांडे थे। प्रथम कार्यवाहक राज्यपाल कौन थे? तो विनोद चंद्र पांडे थे। प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो बाबूलाल मरांडी, जो कि जिनका संबंध किससे, किस पार्टी से था? भाजपा से। प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी थे। क्लियर है। प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री कौन है? तो फिर मधु कोड़ा। मधु कोड़ा जी जो है वो प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री हैं। प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन है? इंदर सिंह नामधारी। कौन है? इंदर सिंह नामधारी। आपका काम है वर्तमान में अभी राज्यपाल कौन है, वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है, वर्तमान में आपके विधानसभा अध्यक्ष कौन है, ये आपको बताना है। ठीक है, विधानसभा अध्यक्ष इंद्र सिंह नामधारी। प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष कौन थे? तो फिर बागुन सुम्ब्रई, सुमरई होगा, बागुन सुम्ब्रई। प्रथम मनोनीत विधानसभा सदस्य, जैसा कि मैंने कहा ना विधानसभा में टोटल कितनी सीटें होती हैं, तो फिर 82 अभी तक था, पर अभी से अब से 81, इस बार का जो विधानसभा चुनाव है इससे 81, पहले 82 होता था, तो फिर वो जो एक था वो आपका एक मनोनीत किया जाता था, ठीक है, विधानसभा में एंग्लो इंडियन जो होते थे, ये पद अब समाप्त कर दिया गया है 2021 का ये है, तो फिर उसके बाद चुनाव हुआ नहीं है तो वो पद तो अभी तक है, पर इस बार जो चुनाव होगा उसके बाद वो हट जाएगा। तो फिर जोसेफ पेचिल गाल्स्टीन जो है वो आपके प्रथम एंग्लो इंडियन मनोनीत विधानसभा सदस्य थे, ये ध्यान में आपको रखना है। प्रथम विपक्ष के नेता कौन थे?
स्टीफन मरांडी। विपक्ष के नेता अगर प्रथम पूछे आपसे कौन थे, तो फिर स्टीफन मरांडी जो है वो आपके प्रथम विपक्ष के नेता थे। झारखंड सरकार में प्रथम महिला मंत्री कौन थी? झारखंड सरकार जो है इसमें से प्रथम महिला मंत्री कौन थी? तो फिर जोबा मांझी थी। मंत्रिमंडल होता है ना, तो इसमें से ये मंत्री पद उसको दिया गया, ये दिया गया, इसको ये ये दिया गया, तो फिर उसी में जोबा मांझी जो है वो झारखंड सरकार में प्रथम महिला मंत्री थी। प्रथम प्रोटेम स्पीकर कौन थे? तो फिर विश्वेश्वर खान थे। कौन थे? विश्वेश्वर खान थे। चलिए अब हम लोग किससे रिलेटेड देखेंगे? तो फिर अर्थव्यवस्था से रिलेटेड देखेंगे, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड देखेंगे कि कौन-कौन इम्पोर्टेंट और प्रथम जो है वो है। ठीक है, तो फिर प्रथम तांबा कारखाना, यहाँ पे तांबा होगा, प्रथम तांबा कारखाना जो है आपका, प्रथम तांबा कारखाना घाटशिला। प्रथम तांबा कारखाना कौन सा है? तो फिर घाटशिला। प्रथम बिजली घर तिलैया, ठीक है, प्रथम बिजली घर कहाँ पे? तिलैया में। प्रथम सीमेंट उद्योग जपला सीमेंट उद्योग, याद रखना एकदम। प्रथम सीमेंट उद्योग कौन सा? तो जपला सीमेंट उद्योग। सर्वप्रथम कोयला का खनन कहाँ पे किया गया? तो फिर झरिया में, धनबाद में। आप लोगों को पता है झरिया अभी से अभी भी जल रहा है, इतने वर्षों से जल रहा है। तो सर्वप्रथम कोयला खनन झरिया में, धनबाद में किया गया। प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो तिले-, तिलैया जल विद्युत परियोजना। प्रथम बिजली घर भी तिलैया और प्रथम जल विद्युत परियोजना भी तिलैया जल विद्युत परियोजना। क्लियर है। प्रथम नगरपालिका कौन सा हो जाएगा? तो रांची नगरपालिका, जिनका निर्माण कब हुआ था? तो 1869 ईस्वी में हुआ था। प्रथम नगर निगम रांची नगर निगम कब हुआ है इसका निर्माण? तो फिर 1979 में इसका निर्माण हुआ है। तो प्रथम नगर पालिका, प्रथम नगर निगम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना ये सब। प्रथम जितना भी चीज़ है ना एकदम रट जाइए, एक भी चीज़ मिस नहीं होना चाहिए आपका। क्लियर है। प्रथम रेल मार्ग कलकत्ता से राजमहल तक, प्रथम रेल मार्ग कौन सा होगा? तो फिर कलकत्ता से राजमहल तक, अ, चलाया गया था, मतलब बिछाया गया था, और मतलब वही प्रथम जो रेल है वो चला था कलकत्ता से राजमहल तक। कब चला था? अठारह सौ बासठ ईस्वी में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपका जेपीएससी के एग्जाम तक में भी पूछा गया है। क्लियर है। तो ये ध्यान में आपको रखना है, अठारह सौ बासठ ईस्वी में कलकत्ता से राजमहल तक। पठारी क्षेत्रों में खनन करके निर्मित प्रथम रेल मार्ग कौन सा निर्मित किया गया था? पठारी क्षेत्रों में खनन करके निर्मित प्रथम रेल मार्ग, तो फिर जमशेदपुर से हावड़ा तक।
ठीक है, पठारी क्षेत्र है, वहाँ पे आपका खनन करके फिर निर्मित किया गया था जमशेदपुर से हावड़ा तक। प्रथम हवाई अड्डा कौन सा है? तो बिरसा मुंडा हवाई अड्डा, जो कि आपका कहाँ पे अवस्थित है? तो रांची में अवस्थित है। अब कौन कौन हवाई अड्डा कहाँ कहाँ पे अवस्थित है, ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ से एक निकल के आता है कि कौन कौन हवाई अड्डा कहाँ पे अवस्थित है, फिर जैसे कि कौन कौन स्टेडियम जो है वो कहाँ कहाँ अवस्थित हैं, ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। अगला प्रश्न है आपसे, प्रथम दूरदर्शन केंद्र, प्रथम दूरदर्शन केंद्र जो है वो आपका कहाँ पे है? तो फिर रांची में अवस्थित है। ठीक है, प्रथम मतलब कहाँ पे खुला था? तो फिर रांची में। प्रथम महिला डाकघर कहाँ खोला गया था? तो फिर जमशेदपुर में खोला गया था। कहाँ खोला गया था? जमशेदपुर में। प्रथम महिला फास्ट ट्रैक कोर्ट जो है वो आपका कहाँ पे खोला गया था? तो रांची में खोला गया था। इनकी प्रथम जो न्यायाधीश है वो कौन है वो आगे मैं बताऊंगी आपको। प्रथम परखनली शिशु जो है वो कौन था? तो फिर आशीष सिंह, प्रथम परखनली शिशु। अगला है आपका अवार्ड्स। अवार्ड से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाते हैं, खास करके प्रथम अवार्ड किसको क्या मिला है वो भी आपको ध्यान में रखना है। अवार्ड से तीन से चार क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे उत्पाद सिपाही के एग्जामिनेशन में। ठीक है, ये जो चैप्टर्स पढ़ा रही हूँ मैं अभी आपको, ये सभी एग्जाम के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए ऐसा नहीं कि कम इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? तो अवार्ड में हम लोग देखेंगे पद्मश्री सम्मान पाने वाले प्रथम आदिवासी कौन है? तो जुएल लकड़ा है। कौन है? जुएल लकड़ा है प्रथम पद्मश्री सम्मान पाने वाले आदिवासी जुएल लकड़ा है। प्रथम परमवीर चक्र प्राप्तकर्ता कौन है? अल्बर्ट एक्का है, जिनका निधन हो गया था लड़ाई में, युद्ध में। ठीक है, भारत पाक युद्ध I think 1973 या 1971 में इनका निधन हो गया था। ठीक है, शहीद हो गए थे, निधन नहीं कहते हैं, शहीद कहते हैं। प्रथम अशोक चक्र प्राप्तकर्ता प्राप्तकर्ता कौन है? तो रणधीर वर्मा। अशोक चक्र प्राप्तकर्ता कौन है? रणधीर वर्मा है। बहुत ही क्लियरली ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। प्रथम बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक सम्मान प्राप्तकर्ता कौन है? विश्वेश्वर खान है। प्रथम बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक सम्मान प्राप्तकर्ता विश्वेश्वर खान है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक सम्मान जो है वो अभी वर्तमान में किसको दिया गया है, ये सारी चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी है, तो वो मैं जब पढ़ाऊंगी तो आप देख लीजिएगा। प्रथम पद्म भूषण प्राप्तकर्ता कौन है? तो रुस्तम जी मोदी टाटा। ठीक है, प्रथम पद्म भूषण प्राप्तकर्ता टाटा जी जो है उनको प्राप्त हुआ था, रुस्तम जी मोदी टाटा। अगला है प्रथम अर्जुन पुरस्कार विजेता कौन है? तो माइकल किंडो। प्रथम अर्जुन पुरस्कार विजेता माइकल किंडो हैं। प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता कौन है? संजीव कुमार सिंह है। द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता कौन है? संजीव कुमार सिंह है। ये सारे पुरस्कार के बारे में मैं बताऊंगी आपको डिटेल में कि किस लिए दिया जाता है, कब मिला है, किसको मिला है, ये सब। प्रथम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न प्राप्तकर्ता कौन है, जिनका पूर्व में क्या नाम था? तो फिर राजीव गांधी खेल रत्न था। आप लोग जो खेल से जुड़े हुए हैं थोड़ा भी देखते हैं क्रिकेट वगैरह, तो आपको पता होगा कि प्रथम जो राजीव गांधी खेल रत्न नाम से प्रसिद्ध था आपका, जिसका नाम अभी क्या कर दिया गया है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न प्राप्त करता, तो फिर महेंद्र सिंह धोनी। कौन थे? हमारे सबके फेवरेट माही, है ना। चलिए अगला है आपका प्रश्न, प्रथम ध्यानचंद अवार्ड विजेता सिल्वानुस सिल्वानुस डुंगडुंग, ठीक है। प्रथम ध्यानचंद अवार्ड विजेता कौन है? सिल्वानुस डुंगडुंग है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ऑस्ट्रेलियन इंडिवीर इंडिवीर फेलोशिप पुरस्कार प्राप्त करता प्राप्त करने वाली प्रथम महिला वैज्ञानिक कौन है? निमिष त्रिपाठी हैं। कौन है? निमिष त्रिपाठी। क्या है पुरस्कार का नाम? ऑस्ट्रेलियन इंडिवर फेलोशिप पुरस्कार, प्रथम महिला वैज्ञानिक निमिष त्रिपाठी, याद रहेगा आपको। अगला है खेल खिलाड़ी। कितने इंपॉर्टेंट खेल खिलाड़ी हैं हमारे, बहुत सारे हैं। इतना आपको पढ़ना पड़ेगा ना, उसमें इतना याद रखना पड़ेगा, मतलब बहुत ही टफ होता है, पर याद तो रखना पड़ेगा आपको। चलिए खेल खिलाड़ी में फिलहाल हम लोग प्रथम देखते हैं। तो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी हॉकी महिला खिलाड़ी कौन है? तो फिर सावित्री पूर्ति हैं। कौन है? सावित्री पूर्ति हैं। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी हॉकी महिला खिलाड़ी, है ना। प्रथम महिला हॉकी खिलाड़ी जिसने ओलंपिक खेला, प्रथम महिला हॉकी खिलाड़ी वो कौन है जिन्होंने ओलंपिक भी खेला है? तो निक्की प्रधान है। कौन है? निक्की प्रधान है। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय महिला एथलीट कौन है? एथलीट कौन है आपकी? तो विजय नीलमणि खलखो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय महिला एथलीट है। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय महिला एम्पायर कौन है? तो आश्रिता लकड़ा है। कौन है? आश्रिता लकड़ा है। एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन है? तो प्रेमलता अग्रवाल जो है वो आपकी एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला जो है, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन है? प्रेमलता अग्रवाल है। अगला है झारखंड का प्रथम शतरंज खिलाड़ी जो विश्व विजेता बना? झारखंड का वो प्रथम शतरंज खिलाड़ी कौन है जो विश्व विजेता बना? तो दीप सेन गुप्ता। कौन है? दीप सेन गुप्ता। अगला प्रश्न है आपसे, एवरेस्ट पर तिरंगा फहराने वाली प्रथम आदिवासी महिला कौन है? तो फिर विनीता सोरेन है। कौन है? विनीता सोरेन जो है वो एवरेस्ट पर तिरंगा फहराने वाली प्रथम आदिवासी महिला हैं। ठीक है, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम प्रेमलता अग्रवाल, पर अगर तिरंगा फहराने वाली अगर पूछ लिया जाए आदिवासी, है ना, प्रथम महिला प्रेमलता अग्रवाल, पर प्रथम आदिवासी महिला विनीता सोरेन। अगला प्रश्न है आपसे, अब प्रश्न नहीं है मतलब अगला टॉपिक हमारा होगा विश्वविद्यालय की प्रथम कौन कौन सा विश्वविद्यालय महाविद्यालय जो है वो झारखंड में कौन कौन है। तो प्रथम विश्वविद्यालय कौन है? रांची विश्वविद्यालय है, है ना, आप लोग जानते ही होंगे प्रथम विश्वविद्यालय झारखंड का कौन सा है? तो रांची विश्वविद्यालय है। प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कौन सा है? तो बिरसा कृषि विश्वविद्यालय है। कौन सा है? बिरसा कृषि विश्वविद्यालय। प्रथम महाविद्यालय कौन सा है? तो संत कोलंबा महाविद्यालय, जो कि आपका कहाँ पे अवस्थित है? तो फिर हजारीबाग में अवस्थित है। प्रथम चिकित्सा महाविद्यालय आपका कहाँ पे अवस्थित है? तो राजेंद्र चिकित्सा महाविद्यालय रांची रिम्स। प्रथम चिकित्सा महाविद्यालय कौन सा है? तो राजेंद्र चिकित्सा महाविद्यालय, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में क्या कहते हैं? रीम्स कहते हैं। प्रथम विश्वविद्यालय हमने देख लिया, रांची विश्वविद्यालय है आपका। प्रथम कृषि विश्वविद्यालय बिरसा कृषि विश्वविद्यालय है। प्रथम महाविद्यालय कौन सा है? तो संत कोलंबा महाविद्यालय, जो कि आपका हजारीबाग में अवस्थित है। प्रथम चिकित्सा महाविद्यालय कौन सा है? तो फिर राजेंद्र चिकित्सा महाविद्यालय रांची है। ठीक है। प्रथम आयुर्वेद महाविद्यालय तो राजकीय आयुर्वेद महाविद्यालय लोहरदगा है। अच्छा, यहाँ पे प्रथम आपका एम्स जो है वो आपका देवघर में है, आपको पता है एम्स कहाँ पे है? देवघर में है, यह ध्यान में रखना है आपको। प्रथम एग्रीकल्चर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कहाँ पे है? तो फिर रांची में है प्रथम एग्रीकल्चर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे पत्र पत्रिकाएं या फिर फिल्म के बारे में। तो प्रथम हिंदी मासिक कौन सा है? यहाँ से प्रश्न आपका एग्जाम में आ जाता है, तो ध्यान में रखना है। मतलब जितना भी बता रही हूँ ना इंपॉर्टेंट है, एकदम रट लीजिए, क्या ही कहूँ मैं आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है सब यहाँ पे। प्रथम हिंदी मासिक कौन सा है? तो फिर घर बंधु है, मतलब मासिक मतलब जो महीने में एक बार आता हो, है ना, तो फिर घर बंधु है। प्रथम हिंदी दैनिक जो डेली आपका आता है, राष्ट्रीय भाषा नाम से आपका ये प्रकाशित हुआ था पत्रिका। ठीक है। प्रथम अंग्रेजी दैनिक जो मतलब इंग्लिश में डेली आता हो वैसा daily press, daily press daily आ रहा है ना, तो इंग्लिश में बोल दिया, हिंदी में राष्ट्रीय भाषा। प्रथम हिंदी साप्ताहिक जो आपका वीकली आता है उसको क्या कहते हैं? तो फिर आर्यावर्त। क्या कहेंगे? आर्यावर्त। प्रथम फिल्म कौन, फिल्म कौन सा है आपका? आक्रांत है, झारखंड की प्रथम फिल्म आक्रांत। प्रथम नागपुरी फिल्म अगर आपसे पूछ लिया जाए तो फिर सोनाकर नागपुर। क्या है? सोनाकर नागपुर है। प्रथम संथाली फिल्म कौन सी है? तो फिर मुख्य बाहा।
प्रथम संथाली फिल्म कौन सी है झारखंड की? मुख्य बाहर नागपुरी सोनाकर नागपुर, ठीक है। ऐसे अगर सिर्फ प्रथम फिल्म पूछा तो आक्रांत। छऊ नृत्य का विदेश में प्रथम प्रदर्शन किसने किया था? तो फिर सुधेंद्रु नारायण सिंह द्वारा 1938 ईस्वी में छऊ नृत्य का सर्वप्रथम प्रदर्शन विदेश में किया गया था। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ से है ये, क्लियर। अगला है आपसे अब कि महत्वपूर्ण पद जो इम्पोर्टेंट पोस्ट होते हैं ना, पोजीशंस होते हैं, उनके बारे में ध्यान में रखना है कि झारखंड में उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? आपका जो उच्च न्यायालय है उसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो विनोद कुमार गुप्ता थे। कौन थे? विनोद कुमार गुप्ता थे। प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? तो फिर ज्ञान सुधा मिश्र थे। कौन थे? ज्ञान सुधा मिश्र। प्रथम महाधिवक्ता कौन थे? तो मंगलमय बनर्जी। कौन है? मंगलमय बनर्जी। प्रथम मुख्य सचिव विजय शंकर दुबे। प्रथम मुख्य सचिव कौन है? तो फिर विजय शंकर दुबे। प्रथम पुलिस महानिदेशक शिवाजी महान केरे। कौन थे? शिवाजी महान केरे। अगला है प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो न्यायमूर्ति लक्ष्मण उरांव जो थे वो झारखंड के प्रथम लोकायुक्त थे। जेपीएससी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो फिर फटीक चंद्र हेम्ब्रम। वर्तमान में कौन है ये आपको कमेंट में बताना है। राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो लक्ष्मी सिंह है, ठीक है। राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष लक्ष्मी सिंह है। रांची की प्रथम महिला मेयर जो है वो कौन है? तो फिर रमा खलखो। रमा खलखो जो है वो रांची की प्रथम महिला मेयर है। अगला है पेरिस प्रिस्ट पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम महिला पादरी जो थी वो कौन थी? तो रेवन चोनहेन मिंज, ठीक है। सॉरी अगर नाम लेने में कोई मिस्टेक हुआ होगा तो। अगला है सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त होने वाले राज्य के प्रथम निवासी, तो न्यायाधीश एम वाई इकबाल जो हैं वो झारखंड के ऐसे प्रथम निवासी हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त हुए थे वो, ठीक है। अगला है राज्य में फास्ट ट्रैक कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश, मैंने कहा ना कहाँ पे है अवस्थित ये आपका? रांची में है। उनकी प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? तो फिर सीमा सिन्हा थी। प्रथम ईसाई मिशन कौन सा था जो झारखंड में आपका आया था? तो गोशनर मिशन होगा। तो ये सारा प्रथम जो है वो झारखंड में आपको ध्यान में रखना था। नेक्स्ट क्लास में हम लोग झारखंड में सबसे बड़ा, सबसे छोटा, सबसे लंबा और सबसे ऊंचा जो है वो हम लोग कवर करेंगे। तो I hope आपको आज का हमारा ये क्लास पसंद आया होगा और मुझे आपसे ये रिक्वेस्ट है मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आज की क्लास में जितना मैंने आपको बताया एकदम मुँह जुबानी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। यहाँ से अगर क्वेश्चन आए ना तो जाना नहीं चाहिए। हम लोग क्या करेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक कम टॉपिक ही करेंगे, पर उन टॉपिक से अगर क्वेश्चन आए तो वो छूटे नहीं। ऐसा नहीं कि पूरा एकदम झारखंड जीके का यहाँ पे महारथी बनना है, वो नहीं बनना है, हमें सिर्फ सिलेक्शन लेने से मतलब है। तो जितना इंपॉर्टेंट चीज़ है जहाँ से सिलेक्शन लिया जा सकता है वो चीज़ को कवर कीजिए, क्योंकि और भी सब्जेक्ट्स पे आपको ध्यान देना है ना, सिर्फ झारखंड जीके तो नहीं है, और भी सारा सब्जेक्ट है जिस पे आपको फोकस करना है। हिंदी तो मैं आपको करा ही रही हूँ यूट्यूब में फ्री में, तो फिर वहाँ से वो आप कर लीजिएगा। इसका जितना इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको करा रही हूँ और इसको आपको एकदम मुँह जुबानी सारा याद होना चाहिए। अगर नहीं रहा ना तो फिर आप मुझे बाद में ब्लेम मत करना कि मैम नहीं हुआ मेरा सिलेक्शन। आपको जितना मैं पढ़ा रही हूँ अच्छे से समझिए, अच्छे से उसको पढ़िए, अच्छे से उसको याद कीजिए, उसका प्रैक्टिस कीजिए जाके यूट्यूब में। जब एमसीक्यू में कराऊंगी उसका प्रैक्टिस कीजिए। यहाँ पे भी मैं एमसीक्यू वाला सारा वीडियो अपलोड कर दे रही हूँ, प्रैक्टिस कीजिए। आपको सारे नोट्स मिल रहे हैं, सारे पीडीएफ मिल रहे हैं। जिनका मैं यूट्यूब पे क्लास लेती हूँ उनको तो ये फैसिलिटी नहीं मिल रहा है। वो लोग, बहुत लोग ऐसे हैं जो कॉपी में नोट करते हैं क्लास को बीच बीच में रोक रोक के, क्योंकि वो अभी फ्री वन नाइन है वो भी नहीं पे कर पा रहे ना, इसलिए वो ऐसे करके पढ़ रहे हैं। तो देखिए मेन है आपका पढ़ना, ठीक है। आपने कुछ इन्वेस्टमेंट भी किया है one nine nine, two nine nine जो भी आपने किया है, तो आपको उसका बेनिफिट ये मिल रहा है कि आपको सारे नोट्स मिल जा रहे हैं, सारे क्लासेस। ये जो अभी ये क्लास जो हमारा हुआ है ये तो सिर्फ यूट्यूब, ये सर एप्लीकेशन पे गया, यूट्यूब पे तो गया नहीं। तो फिर ये सारे जो क्लासेस आपको मिल रहे हैं इनका बेनिफिट लीजिए आप, अच्छे से इसको पढ़िए। प्लीज़ अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए, बहुत कम समय है, इतना मेहनत से आपने दौड़ निकाला है, आपको एग्ज़ाम क्लियर करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्लास में हम लोग ये वाला जो टॉपिक है ये कवर करेंगे और जितना इंपॉर्टेंट जितना टॉपिक है सब हम लोग कवर कर लेंगे, डोंट वरी। इसका एमसीक्यू प्रैक्टिस आप लोग ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। मिलती हूँ अगले क्लास में। Thank you for watching.